एक बार फिर से मैंने Niyojit Teacher News 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आइए देखते हैं शिक्षकों के लिए एक बड़ी अपडेट। आपको बता दें कि सक्षमता परीक्षा के बाद बने विशेष शिक्षकों के लिए आ गया नया आदेश, योगदान के लिए हो जाए शिक्षक तैयार। तो पूरी जानकारी के लिए चैनल पर बने रहें। उससे पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, कार्यालय का यह है और प्रखंड पंचायत नगर जिला परिषद शिक्षक नियोजन इकाई, यह विरमण पत्र है जो विशेष शिक्षक बन गए हैं, सक्षमता परीक्षा पास कर गए हैं शिक्षक, विशेष शिक्षक अब बनेंगे, उनके लिए यह विरमण पत्र जारी हुआ है। एक संशय बना हुआ था शिक्षकों के बीच कि आखिर बीपीएससी के तरह जो शिक्षक विशेष शिक्षक बनेंगे तो उनको स्कूल से त्याग पत्र देना पड़ेगा या विरमित होकर जाएंगे। तो यह ऑलरेडी विरमण पत्र जारी हो चुका है। बीपीएससी के तरह ही नियोजित शिक्षक अब विशेष शिक्षक बनेंगे और विरमण करके दूसरे विद्यालय में योगदान करेंगे, विशेष शिक्षक के रूप में राजकर्मी बनेंगे। तो यहाँ पर फॉर्मेट आ गया है। प्रमाणित किया जाता है कि श्री अपना नाम, पिता पति का नाम, विद्यालय का नाम, उसके बाद प्रखंड का नाम, जिला का नाम, जिस विषय पर हैं और पद जो है और दिनांक से कार्यरत हैं। यहाँ पर दिया हुआ है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना के विज्ञापन संख्या पी आर नंबर बयालीस अब्लिक दो हज़ार चौबीस के आलोक में स्थानीय निकाय शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा 2024 प्रथम में उत्तीर्ण यानी प्रथम प्रयास में उत्तीर्ण होने के उपरांत विशेष शिक्षक के पद पर चयन होने के बाद नियुक्ति पत्र का पत्रांक यहाँ पर रहेगा, उसके बाद दिनांक रहेगा, से उन्हें जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा आवंटित विद्यालय में योगदान सुनिश्चित कराने हेतु आज जो समय होगा इसमें समय भरा जाएगा। पूर्वाह्न, अपराह्न, पंचायत, प्रखंड, नगर, जिला परिषद, शिक्षक नियोजन इकाई।
इनके उज्जवल भविष्य के कामना है। और यहाँ पर प्रधान शिक्षक का हस्ताक्षर रहेगा, सचिव, कार्यपालक पदाधिकारी, पंचायत, प्रखंड, नगर, जिला। यहाँ पर पंचायत सचिव का हो सकता है, जो पंचायत में बहाल शिक्षक हैं उनके लिए कार्यपालक पदाधिकारी हो गया। और उसके बाद आप देख सकते हैं इसमें कार्यपालक पदाधिकारी और प्रखंड के लिए बीडीओ साहब और उसके बाद नगर के लिए सबका इसमें बना हुआ है। जो प्रखंड में है प्रखंड से करा सकते हैं, जो नगर से हैं नगर से कार्यपालक पदाधिकारी से करा सकते हैं, जो पंचायत में है वह पंचायत सचिव से करा सकते हैं। उसके बाद दूसरा यहाँ पर है अनापत्ति प्रमाण पत्र। अनापत्ति प्रमाण पत्र जारी हुआ है, जो कि पत्रांक यहाँ संख्या दिया हुआ है, दिनांक है, प्रमाणित किया जाता है कि श्री पिता पति का नाम, विद्यालय का नाम, प्रखंड का नाम, जिला का नाम, विषय, पद, दिनांक सेम टू सेम है। और उसके बाद यहाँ पर है कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी से प्राप्त औपबंधिक नियुक्ति पत्र के पत्रांक रहेगा, दिनांक रहेगा के द्वारा शिक्षा विभाग के अंतर्गत स्थानीय निकाय के शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा प्रथम प्रयास में उत्तीर्ण होने के उपरांत विशेष शिक्षक के पद पर योगदान करने हेतु किसी भी प्रकार की विभागीय आपत्ति नहीं है। इन पर कोई विभागीय कार्रवाई संचालित नहीं है। निगरानी विभाग, लोक लोक आयुक्त लोक आयुक्त में कोई मामला लंबित नहीं है। इन पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं चल रहा है। इन पर स्थानीय थाना न्यायालय से कोई आपराधिक मुकदमा दर्ज नहीं है। और उसके बाद है यहाँ पर बकाया रहित प्रमाण पत्र, यानी इनके ऊपर कोई ड्यूज है या नहीं है, इस तरह का भी प्रमाण आपको देना है। यहाँ पर आप प्रमाणित किया जाता है नाम, पिता का नाम, विद्यालय का नाम, प्रखंड, जिला, विषय, पद और दिनांक। इनकी नियुक्ति बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना के विज्ञापन संख्या आपको बयालीस अब्लिक दो हज़ार चौबीस के आलोक में विशेष शिक्षक के पद पर हुई है। इनके जिम्मे विद्यालय का कोई पावना या बकाया शेष राशि नहीं है। यहाँ पर विद्यालय प्रधान का हस्ताक्षर हो जाएगा। इस तरह आपको सक्षमता परीक्षा जो पास कर गए हैं वैसे शिक्षकों के लिए यह नया आदेश आया है योगदान करने के लिए। हालांकि आपको बता दें कि अभी समय है, क्योंकि चुनाव बाद सभी शिक्षकों को स्कूल अलॉट किया जाएगा। अभी फर्स्ट आपको थंब इम्प्रेशन होगा, उसके बाद आपको काउंसलिंग होगा, उसके बाद स्कूल अलॉट किया जाएगा। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने आने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक और करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह का शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। अगर किसी साथी को यह पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट कर देंगे, मैं आपको पीडीएफ लिंक में डाल दूंगा।